नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। हमारे आपके फेवरेट टेक्सटाइल स्टॉक ट्राइडेंट के रिजल्ट्स आ चुके हैं। कैसे रहे हैं नंबर्स वो मैं आप सभी के साथ शॉर्ट में रिकैप कर लेता हूं एक बार। लेकिन उससे पहले बाजार डेज हाई पे ट्रेड कर रहा है, डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर निफ्टी है, इक्कीस नौ सौ बीस पे आता हुआ दिख रहा है। बैंक निफ्टी अभी भी लाल निशान में है और इस mid cap index out perform कर रहा है, एक परसेंट ऊपर है और स्मॉल कैप इंडेक्स में जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट यानी आधे परसेंट के करीब की तेजी है। निफ्टी और सेंसेक्स ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पौन परसेंट ऊपर दिख रहे हैं। तो मार्केट में तो हर तरफ हरियाली है और इसका मेन रीजन आज बन रहा है आपका IT index. IT index में आपके लिए इन्फोसिस साढ़े सत्रह सौ की तरफ तेजी से बढ़ रहा है, तो एचसीएल टेक में भी चार परसेंट की तेजी है। वहीं अगर बात करें कोफोर्ज और बाकी अदर IT stocks की, तो सब में आज बढ़िया तेजी देखने को मिल रही है और विप्रो 500 हो चुका है आपके लिए। निफ्टी में आज टॉप गेनर्स की लिस्ट में बीपीसीएल है, छह सौ रुपए का फाइनल लक्ष्य भी कंप्लीट हो गया है इस स्टॉक का, जिस रफ्तार से भागा है 500 से 600 तो विद इन थ्री ट्रेडिंग सेशन ही हो गया आई थिंक। तो बहुत ही शानदार मूव दिख रहा है। बाकी निफ्टी में देखोगे आप अगर तो एचडीएफसी को, एचडीएफसी लाइफ को छोड़ दिया जाए, बाकी के आपके लिए IT ही है टॉप गेनर्स की लिस्ट में ज्यादातर। तो, तो आज बाजार बहुत ही अच्छा ट्रेड कर रहा है और एक ही सेक्टर है जो मार्केट को ऊपर की तरफ खींचने का काम कर रहा है, वो है आपका IT sector. Broader market में भी हालांकि तेजी है बट ऐसी कोई खास तेजी नहीं दिख रही है। अभी आ जाता हूं मैं डायरेक्टली रिजल्ट्स पे। तो ट्राइडेंट के नंबर्स आ चुके हैं, कैसे रहे हैं नंबर्स और नंबर्स के बाद स्टॉक कैसा ट्रेड कर रहा है। देखिए नंबर्स जैसे रहे हैं उससे पहले स्टॉक का भाव देख लो, बिल्कुल फ्लैट है, 0.2, एक तिहाई एक चौथाई परसेंट लाल निशान में है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। नंबर्स की बात करूं तो थोड़े से <clears throat> कमजोर हैं, कुछ ज्यादा कमजोर नहीं है, थोड़े से हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट जो है 144 करोड़ के सामने अराउंड 110 करोड़ पे आता हुआ दिखा है। वहीं रेवेन्यू देखोगे आप तो 1640 करोड़ के सामने 1830 करोड़ है। तो रेवेन्यू आपका ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ गया है, प्रॉफिट घटा है और उसके पीछे का रीजन है मार्जिन। 16.72% के मार्जिन घटकर अभी 14.34% पे आए हैं। कामकाजी मुनाफा 274 करोड़ के सामने 260 करोड़ पे आता हुआ दिखा है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रेवेन्यू को छोड़ दिया जाए, बाकी हर जगह थोड़ी थोड़ी गिरावट आपको देखने को मिली है। ये ट्राइडेंट के <clears throat> शॉर्ट में नंबर हैं। लेकिन अगर मैं इसे क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखूंगा ना तो मेरे को दिखेगी असलियत, जहां पे 90 करोड़ का प्रॉफिट आपका 110 करोड़ का हो गया है और रेवेन्यू तो खैर आप 1800 करोड़ से बढ़कर सीधे आपके लिए 1830 करोड़ है। मार्जिन्स आपके 14.34% पे आए हैं जो कि लास्ट क्वार्टर 13% के थे। कामकाजी मुनाफा 260 करोड़ पे आया है जो कि लास्ट क्वार्टर आपका 240 करोड़ था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे सब कुछ जंप कर रहा है। ये नंबर्स अच्छे माने जाने चाहिए मुझे लगता है। और ये जो स्टॉक का भाव अभी आपको 46 के समथिंग दिख रहा है, 46 45, ये आप बाय ऑन डिप्स में बनाइए आराम से स्ट्रेटेजी।
बैठे रहिए, टेक्सटाइल स्टॉक्स को नहीं छोड़ना है। टेक्सटाइल स्टॉक्स थीम है हमारी और वो मेरे को अभी भी लगता है थीम कैरी होनी चाहिए। तो जिसके पास जो पोजीशन है उसे लेके बैठे रहो, कोई डीप गिरावट आती है तो वहां आप लेने के मौके ढूंढो, ये मेरी राय होगी ट्राइडेंट पे। नेक्स्ट कैम्स <clears throat> यानी कंप्यूटराइज मैनेजमेंट सर्विसेज के भी नंबर आए हैं, दो परसेंट ऊपर दिख रहा है, साढ़े उनतीस सौ का भाव दिखा दिया है स्टॉक ने, साढ़े बारह रुपए प्रति शेयर का तो डिविडेंड दिया है स्टॉक ने। रिजल्ट्स की बात की जाए तो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट 84 करोड़ से बढ़कर 89.3 करोड़ का हो गया है एंड रेवेन्यू 275 करोड़ से बढ़कर 290 करोड़ का हो गया है। वहीं मार्जिन्स की बात की जाए तो 44.4% के सामने 44.66% पे आए हैं एंड कामकाजी मुनाफा 122 करोड़ के सामने 130 करोड़ पे आया है। तो नंबर स्लाइटली सब कुछ बढ़ता हुआ दिखाया, अच्छा ही है, कोई खराब तो है नहीं। इसी के चलते शेयर का प्राइस भी आपके लिए अच्छा ट्रेड कर रहा है। एक्सो नोबल अपने नंबर्स के बाद पांच परसेंट ऊपर है, हालांकि पेंट इंडस्ट्री में ऐसा कुछ तो नहीं दिख रहा, लेकिन इस कंपनी ने बढ़िया करा है। पचास रुपए का तो कंपनी ने अपने शेयर धारकों को डिविडेंड दिया है। प्रॉफिट 97.4 करोड़ के सामने 110 करोड़ पे आया है। रेवेन्यू लगभग 987 करोड़ से बढ़कर 1000 करोड़ पे और मार्जिन 14.48% से बढ़कर 16.11% पे एंड कामकाजी मुनाफा 143 करोड़ के सामने 166 करोड़ का आता हुआ दिखा है। तो ये नंबर्स भी अच्छे ही हैं, कोई दिक्कत नहीं दिख रही है यहाँ पे। Next Usha Martin, Punjab chemicals के भी नंबर आते हुए दिखे हैं। उषा मार्टिन के मैं आपके साथ शॉर्ट में डिस्कस करूं तो नंबर्स तो अच्छे दिख रहे हैं, फिर स्टॉक का प्राइस क्यों टूटा है पता नहीं। साढ़े तीन परसेंट शेयर का प्राइस नीचे है। अगर आप कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट देखेंगे 84 करोड़ से बढ़कर 107 करोड़ का है। मार्जिन 15.23% से बढ़कर 19.7% है। कामकाजी मुनाफा 127 करोड़ से बढ़कर 175 करोड़ आया है और रेवेन्यू में गिरावट है 834 करोड़ के सामने 797 करोड़। बाकी सब कुछ बढ़ा है, केवल रेवेन्यू टॉप लाइन गिरी है, बाकी सब साल दर साल आपके लिए इंप्रूव होता हुआ दिखा है। बट शेयर का प्राइस साढ़े तीन परसेंट नीचे है, यही मार्केट है, कभी भी कुछ भी कर सकता है। बट ओवरऑल मार्केट बहुत ही अच्छा ट्रेड कर रहा है, डेज हाई पे ट्रेड कर रहा है, तो एंजॉय कीजिए प्रॉफिट्स को। ये मेरी तरफ से आपके लिए पूरी डिटेल वीडियो, होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.